बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायकों में। तो मेरे प्यार तो आज हम बगैर मेहनत के, बगैर आटा गूंदे, बगैर पेड़ा बनाए शानदार मूली का झटपट से Paratha बनाएंगे, जो दिखने में तो खूबसूरत बहुत ज़्यादा होगा ही, टेस्ट भी आला होगा। कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा और ये इतना क्रिस्पी होगा कि एक दफ़ा खाने के बाद आप रोज़ इसको बनाएंगे और आप लोगों को बताएंगे कि ये recipe कैसे बनती है, वो भी बनाएं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इस recipe के लिए हमें सबसे पहले जो चीज़ जाननी है, जो ज़रूरी है, वो ये कि आपने जो मूली ख़रीदनी है वो आपने अच्छे वाली फ्रेश ख़रीदनी है, सख्त होनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से नरम नहीं पड़ी हुई होनी चाहिए, जैसे कि ये वाली, ठीक है। ये देखें ये पुरानी पड़ी हुई है, इसका टेस्ट सही नहीं होता, ये आपने बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी। हमारा काम होता है कि हम आपको एक छोटी सी छोटी जो चीज़ है वो भी बताया करें, ठीक है। अब इनको हमने धो लिया था, पत्ते मैंने इनके काट लिए थे, वो भी हम यूज़ करेंगे। तो इसको हमने सबसे पहले काट लेना है। जो फ्रेश मूली होगी, याद रखिएगा, उसका फ्लेवर, खुशबू अलग होगी। जो बासी पड़ी होगी दो तीन दिन की, वो सही नहीं होगी। तो इन चीज़ों का आपने ख्याल रखना होता है। छिलका हम इसका रिमूव कर लेंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, इसको हमने करना है ग्रेट, यानी कि कद्दूकश। मोटे वाले जो होल्स हैं वहाँ पे आपने करना है, बिल्कुल जो बारीक होते हैं वहाँ पे आपने नहीं करना, उससे ये बिल्कुल ही पानी बन जाती है। बहुत ईजीली झटपट तीस सेकंड के अंदर ये ग्रेट हो जाएगी। एक मूली को हम यहाँ पे ग्रेट कर लेंगे, ये इतनी ही काफ़ी होगी, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हो जाएगी। अब जो पत्ते थे इनके मैंने काट के अच्छी तरह से धो लिए थे। इसके तने हमें नहीं चाहिए, डंडलियाँ नहीं चाहिए, जस्ट जो अगले पत्ते हैं ना ये लेंगे। दो वजह हैं, एक तो ये इनका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, दूसरी बात इतने हेल्थ बेनिफिट्स हैं कि मैं आपको क्या बताऊं, ठीक है। ये हम उतार लेंगे। उतारने के बाद आपने बारीक बारीक इसको काट लेना है इस तरह से, ठीक है। ये देखें, चलें जी, इसको काट लेने के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खूबसूरत सा एक बॉल लेंगे और ये है हमारे पास एक कप के करीब मूली। और मूली के अंदर जब इसको कद्दूकश कर लेते हैं, ग्रेट कर लेते हैं, बहुत सारा पानी होता है, ठीक है। ये देखिए, ये पानी आपने नहीं निकालना, पर अगर आपके पास जो मूली है वो कड़वी है तो आपने इसका पानी रिमूव कर देना, उससे इसकी कड़वाहट जो है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो हम इस, ये मीठी है इसलिए मैं इसका जो कड़वाहट है, जो पानी है वो नहीं निकालूंगा। हरी मिर्चें थोड़ी सी लेंगे, ये लें जी हाफ टी स्पून। और ये मेरे पास लाल फ्रेश मिर्च है, इसके दो फ़ायदे हैं, एक खुशबू अच्छी होती है, दूसरा दिखने में अच्छी होती है। मुझे जब भी मिलती है मैं ले लेता हूँ। मूली के पत्ते जो बारीक बारीक हमने काटे थे थोड़े से ये ऐड कर देंगे और हरा धनिया थोड़ा सा एक से दो चम्मच बस। अब ये मेन चीज़ जिसके बगैर कभी भी Paratha कोई बन ही नहीं सकता वो है प्याज। बड़ी कटा हुआ प्याज, चॉप प्याज इसमें हम ऐड करेंगे। और इससे अच्छा, प्याज का एक अलग ही फ्लेवर होता है, मैं आपको बता दूं। कभी कोई Paratha अगर आप बगैर प्याज के बनाते हैं और वही आप प्याज के साथ बनाते हैं, आपको ज़मीन आसमान का फ़र्क मिलेगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमक इसमें हम वन टीस्पून ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर वाली ऐड करूँगा, कलर इससे अच्छा आ जाएगा। वन टीस्पून हल्दी थोड़ी सी, और फ्लेवरिंग के लिए जस्ट मैं ज़ीरा यूज़ करूँगा, ठीक है, हाफ टी स्पून पाउडर में। और कोई मसाला आपने ऐड नहीं करना क्योंकि हमारा जो मेन फोकस है वो मूली का है। एक कप हम इसमें आटे का ऐड कर देंगे अच्छे से छान कर, और एक कप ही इसके अंदर पानी का जाएगा। एग्जैक्ट हंड्रेड परसेंट मेजरमेंट्स है सारी, इतनी ही आपने यूज़ करनी है। और इसी अच्छा, यहाँ पे मेरे जहन में एक चीज़ आई, जो मैं अक्सर करता हूँ। इसके फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए एक स्पेशल चीज़ इसमें मैं ऐड करूँगा, ठीक है। उससे इसकी जो क्रिस्पीनेस है वो भी ज़्यादा हो जाएगी और टेस्ट भी। ये है हमारे पास बेसन, दो टेबलस्पून भरकर हम इसमें बेसन ऐड कर देंगे। इतना करारापन इससे आ जाएगा ना कि आप हैरान रह जाएंगे, ठीक है। अच्छे से इसकी मिक्सिंग करते हैं और इसी दौरान अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जनाब तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से भी नाम होता है। अच्छा, अब ये बहुत अहम स्टेप है, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत गर्म नहीं, नॉर्मल से पैन या तवे के ऊपर हम इसको इस तरह से स्प्रिंग ऐड करके इस तरह से हम फैला देंगे, ठीक है। ज़्यादा मोटा हम नहीं करेंगे, थोड़ा और ऐड कर देंगे। देखिए अगर यहाँ पे पैन गर्म हुआ ना ज़्यादा तो ये यहीं पे चिपकता जाएगा, आपको शेप लाने में प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। एक दो दफ़ा प्रैक्टिस करेंगे, बिल्कुल मुश्किल नहीं है, आसान है। स्पैचुला की मदद से एंड पे हम ईजीली इसको शेप दे लेंगे। अब ये एक बात ध्यान में रखें, शेप दे लेना को इतना भी ज़रूरी नहीं है। अगर आप स्टार्ट पे बना रही हैं ना तो उसकी गुलाई कम ज़्यादा भी हो जाती तो टेंशन ना लें, टेस्ट आपका इंशाल्लाह पूरा आएगा। ये गुलाई से ही करना है या आहिस्ता आहिस्ता इंसान एक्सपीरियंस से सीख जाता है, तो इन चीज़ों से आपने दिल छोटा नहीं करना होता, ठीक है। हमने भी ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता एक्सपीरियंस से सीखी होती हैं, एकदम से कुछ भी नहीं आता होता। चलिए जी, जब ये इस तरह का हो जाएगा, थोड़ा सा नीचे से पक गया है, कुकिंग ऑयल लगाया, पहले मैंने इसको हिलाया अच्छे से कि नीचे चिपका तो नहीं है, ऊपर थोड़ा सा घी रखा है। जब ये स्ट्रॉन्ग हो जाए, पक्का हो जाए, एक साइड आपको लगे कि डन हो चुकी है, तब आपने इसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पलटना है और दोनों साइड से हम इसको अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे। बहुत शानदार इसकी क्रिस्पी लुक आती है, टच आता है, तो आपने इस तरह से इसको क्रिस्पी कर लेना है। इसको आप मिंट सॉस, दही सॉस या अचार के साथ सर्व कर सकते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बढ़ते दूसरा माता खाने मेरे पास शानदार क्रिस्पी Paratha तैयार है, mooli ka paratha तैयार है, mooli ka paratha without dough तैयार है, बगैर पेड़ा बनाए तैयार है। इसी तरह लच्छा Paratha recipe के लिए, यम्मी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के लिए, breakfast recipe के लिए, ईजी ब्रेकफास्ट रेसिपीज़ के लिए ijaz Ansari food secrets channel के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में रखिए, अगले तक अल्लाह हाफिज़।